राम राम दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में आपके लिए Rajasthan GK के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न लेके आए हैं जो आपके CET 12th level की परीक्षा लगेगी उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो पहला प्रश्न देखिए, प्रसिद्ध पर्यटन स्थल जसवंत थड़ा कहाँ स्थित है? जो जसवंत थड़ा है वह कहाँ पर स्थित है? जसवंत थड़ा को राजस्थान का ताजमहल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? राजस्थान का ताजमहल कहा जाता है। तो यह कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है जोधपुर, जयपुर, अजमेर और कोटा। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? A option. कहाँ पर स्थित है जसवंत थड़ा? जोधपुर में। और जो भी सीईटी की तैयारी कर रहा है वो वीडियो में लास्ट तक बने रहे और जो भी चैनल पर नया आया है वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो पहला पर अगला प्रश्न देखो, चौरासी खंभों की छतरी राजस्थान के किस किले में स्थित है? जो चौरासी खंभों की छतरी है वो राजस्थान में कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है बूंदी, अजमेर, जैसलमेर और टोंक। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? A option. कहाँ पर है? बूंदी में है चौरासी खंभों की छतरी। अगला प्रश्न है, राजस्थान के किस दुर्ग को जमीन का जेवर कहा जाता है? ठीक है, राजस्थान का ऐसा कौन सा दुर्ग है जिसे जमीन का जेवर कहा जाता है? ऑप्शन है जूनागढ़ का किला, सोनारगढ़ का किला, चित्तौड़गढ़ का किला और चूरू का किला। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? ए ऑप्शन, जूनागढ़ के किले को जमीन का जेवर कहा जाता है। और जूनागढ़ का किला राजस्थान में कहाँ पर है? बीकानेर में स्थित है। कहाँ पर है? बीकानेर में। ठीक है, अगला प्रश्न देखो, बूढ़ा तीर्थ जो सूर्य मंदिर है वह कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है बाड़मेर में, जोधपुर में, कोटा में और दौसा में। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? सी ऑप्शन। कहाँ पर स्थित है? कोटा में है, जिसे बूढ़ा तीर्थ कहा जाता है वह कोटा में है जो सूर्य मंदिर है। अगला प्रश्न है, समाई माता क्षेत्र को पर्यटक आकर्षण केंद्र के रूप में विकसित किया गया था, वह कहाँ पर स्थित है? जो समाई माता क्षेत्र है वह कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है अलवर में, जयपुर में, बांसवाड़ा में और भरतपुर में। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? सी ऑप्शन। कहाँ पे स्थित है? बांसवाड़ा में। अगला प्रश्न है, देवयानी कुंड कहाँ स्थित है? जो देवयानी कुंड है वह कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है जयपुर, उदयपुर, टोंक और झालावाड़। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? A option. कहाँ पर है? जयपुर में। और जयपुर में भी अगर स्थान पूछता है तो देवयानी कहाँ है? सांबर में स्थित है। कहाँ पर? सांबर में स्थित है देवयानी कुंड।
अगला प्रश्न है, सीली सेड जो लेक पैलेस है वह राजस्थान के किस पर्यटन सर्किट में है? जो पर्यटन सर्किट है वह कौन से में है? तो ऑप्शन है बागड़ में, डूंडवाद में, ब्रज मेवात में और मेवाड़ में। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन, ब्रज मेवात में है पर्यटन सर्किट के में। सी डी सेल जो सीली सेड लेक पैलेस है, झील है, वह ब्रज मेवात पर्यटन सर्किट में आता है। और यदि स्थान का नाम पूछता है तो ये कहाँ पर है? अलवर में है। कहाँ पर है? अलवर में स्थित है सीली सेड लेक पैलेस या सीली सेड झील, ध्यान में रखना ये चीज़ भी, ठीक है। अगला प्रश्न है, रूपा की और करपाजी, यहाँ पर जी आ जाएगा, सॉरी ये गलती से लिख गया। रूपाजी और करपाजी धाकड़ का संबंध किस आंदोलन से है? तो ऑप्शन है बूंदी किसान आंदोलन से, बेंगू किसान आंदोलन से, बिजोलिया किसान आंदोलन से और मेवाड़ किसान आंदोलन से। जो रूपाजी और धाकड़, रूपाजी और करपाजी धाकड़ का संबंध है वह किससे था? बी ऑप्शन, बेंगू किसान आंदोलन से इनका संबंध था। अगला प्रश्न देखो, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो ऑप्शन दे रखा है जेके सीमेंट निम्बाहेड़ा। निम्बाहेड़ा कहाँ है? चित्तौड़गढ़ में। कहाँ है? चित्तौड़गढ़ में। मंगलम सीमेंट कोटा में, ये सही है। श्री सीमेंट ब्यावर में, ये भी सही है। बिरला वाइट सीमेंट गोटन में, यह गलत है, क्योंकि बिरला वाइट सीमेंट है ना, कहाँ पर है? खारिया खंगार जोधपुर में है। कहाँ पर है? जोधपुर में है। खारिया खंगार जोधपुर में स्थित है बिरला वाइट सीमेंट, ठीक है। अगला प्रश्न है, राजस्थान में प्रथम सीमेंट फैक्ट्री किस जिले में स्थापित की गई थी? जो राजस्थान में प्रथम सीमेंट फैक्ट्री थी वो कहाँ पर स्थापित की गई थी? ऑप्शन है बूंदी, जयपुर, फिर दोबारा से ऑप्शन आ गया जयपुर, इसको उदयपुर कर लेना, ठीक है, और डी ऑप्शन चित्तौड़गढ़। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? ए ऑप्शन। कहाँ पर स्थित है? प्रथम सीमेंट की जो फैक्ट्री स्थापित की गई थी वो कहाँ पर की गई थी? बूंदी में। और बूंदी में कहाँ पर? लाखेरी में। कहाँ पर? लाखेरी में। और कब की गई थी? 1915 ईस्वी में। किसी भी प्रकार से अगर प्रश्न पूछ लेता है तो कंफ्यूज मत होना, यदि स्थान पूछता है तो लाखेरी कर देना है, जिला पूछता है तो बूंदी, और यदि ये पूछता है कि कब स्थापित की गई तो 1915 में, ठीक है। अगला प्रश्न देखो, निम्न में से कौन सा किला यूनेस्को की जो विश्व धर्म सूची में शामिल नहीं है? जो यूनेस्को की सूची में शामिल किए गए थे राजस्थान के छह किले, कितने? छह किले शामिल किए गए थे, तो इनमें से कौन सा नहीं है? ऑप्शन है जैसलमेर, आमेर का किला, कुंभलगढ़ का किला और जयगढ़ का किला। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? डी ऑप्शन। कौन सा? जयगढ़ का किला सम्मिलित नहीं किया गया था। तो छह कौन कौन से हैं? एक तो जैसलमेर हो गया, एक आमेर का किला हो गया, एक कुंभलगढ़ का हो गया। इसके अलावा जो तीन और हैं वो कौन कौन से हैं? एक तो हो गया गागरोन, कौन सा? गागरोन का किला। अगला हो गया रणथंभौर और चित्तौड़गढ़ का किला। लास्ट हो गया चित्तौड़गढ़ का किला। ठीक है, ये छह किले शामिल किए गए थे यूनेस्को में सूची में, जैसलमेर, आमेर, कुंभलगढ़, गागरोन, रणथंभौर और चित्तौड़गढ़। ठीक है, ये अगर इन तीनों का ऑप्शन के अलावा यदि ये तीन भी दे देता तो आपको कंफ्यूज नहीं होना कि छह याद रखने अपने को। और यदि इनकी ट्रिक से याद करवाऊं तो आपको ट्रिक बता देता हूं मैं कि छः के छः जो यूनेस्को में शामिल किए गए थे इस, इस प्रकार से याद रख लेना। गाजर, चीकू और आम। क्या क्या? गाजर, चीकू, आम। तो गाज, गा से गागरोन, जैसे जैसलमेर और र से रणथंभौर, ची से चित्तौड़गढ़ और कु से कुंभलगढ़ और आम से आमेर का किला। इस प्रकार से आप छह जो जिले हैं वो याद रख सकते हो। ठीक है, अगला प्रश्न है, राजस्थान में सर्वाधिक चार बार जो राज्यसभा के लिए निर्वाचित होने वाले व्यक्ति है वह कौन है? ऑप्शन है रामनिवास मिर्धा, शारदा भार्गव, नाथूराम और वसुंधरा राजे। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? ए ऑप्शन। कौन सा हो जाएगा? ए ऑप्शन, रामनिवास बिरधा, जो सर्वाधिक बार, कितनी बार? सर्वाधिक बार चार बार राज्यसभा के लिए निर्वाचित हुए हैं। अगला प्रश्न है, कौन सी संस्था राजस्थान के औद्योगिक विकास की गति को देने वाली शीर्ष संस्था है? किसको? औद्योगिक विकास। तो ऑप्शन हो जाएगा राजस्थान वित्त निगम, रिको और रासिको और नबाई। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? बी ऑप्शन, रिको क्षेत्र, जो औद्योगिक विकास को गति देने वाली एक संस्था है। अगला प्रश्न है, जापानी पार्क कहाँ पर स्थित है? जो जापानी पार्क है वह कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है कोटपुतली बहरोड, कोटा, अजमेर और बाड़मेर। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन, कोटपुतली बहरोड में। अगर स्थान पूछता है तो स्थान कहाँ हो जाएगा? नीमराना। जापानी जो पार्क है वह कहाँ पर स्थित है? नीमराना में है, ध्यान रखना। यदि कोटपुतली बहरोड नहीं आए और नीमराना अगर स्थान पूछता है तो नीमराना आए तो आप कंफ्यूज मत होना, नीमराना को टिक करना है आपको सही। ठीक है, अगला प्रश्न है, फलकूबाई का संबंध किस लोक नृत्य से है? ऑप्शन है कालबेलिया, चरी, घूमर और भवाई। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन। किससे है? चरी नृत्य से है फलकूबाई का संबंध।
अगला प्रश्न है, फलों में जो मिठास का कारण है वह किस का, वह जैसे या किस कारण से है? ऑप्शन है लैक्टोज के कारण, माल्टोज के कारण, फ्रुक्टोज के कारण और राइबोज के कारण। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? सी ऑप्शन, फ्रुक्टोज के कारण फलों में मिठास आता है। अगला प्रश्न है, राजस्थान में जो बारहवां ज्योतिर्लिंग है वह कहाँ पर स्थित है? जो बारहवां ज्योतिर्लिंग है वह कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है पुष्कर, सिवाड़, श्री कोलायत और आमेर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। कहाँ है? सिवाड़। और सिवाड़ यदि जिला पूछता है ना तो कहाँ हो जाएगा? सवाई माधोपुर। ये अगर जिला पूछ ले कि कहाँ पर स्थित है और सिवाड़ नहीं दे और सवाई माधोपुर दे दे तो आपको सही उत्तर कौन सा करना है? सवाई माधोपुर। ठीक है। अगला प्रश्न है, नड़वाद्य यंत्र के जो प्रसिद्ध कलाकार हैं वह कौन है? ऑप्शन है करण भील, जहूर खान, सादिक खान और सारंगी। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन, करण भील है नड़वाद्य के यंत्र के प्रसिद्ध कलाकार। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर गुर्जर प्रतिहार वास्तु शैली से नहीं है? जो गुर्जर प्रतिहार वास्तु शैली से नहीं है वह बताना है। तो ऑप्शन है दादी माता का मंदिर, किराड़ू का सोमेश्वर मंदिर, ओसिया का सूर्य मंदिर और चार चौमा का शिव मंदिर। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? डी ऑप्शन। कौन सा है? चार चौमा का जो शिव मंदिर है वह गुर्जर प्रतिहार शैली का नहीं है। तो यह किसका है? यह नागर शैली का है। किस शैली का है? नागर शैली का। चार चौमा का जो शिव मंदिर है वह नागर शैली का है और ये बाकी तीन किसके हैं? गुर्जर प्रतिहार शैली के हैं। ठीक है। अगला प्रश्न है, गोरा बादल महल और नवलखा बुर्ज कहाँ पर स्थित है? तो ऑप्शन है चित्तौड़गढ़, कुंभलगढ़, जालोर दुर्ग और रणथंभौर दुर्ग। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन। कहाँ पर स्थित है? चित्तौड़गढ़ का जो दुर्ग है वहाँ पर स्थित है गोरा बादल का महल और नवलखा बुर्ज, ये दोनों ही वहाँ पर स्थित है। और जो भी हमारे चैनल पर नए आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस जरूर करना। और यदि आपको वीडियो की जो भी प्रश्न दे रखे हैं वीडियो में उनकी यदि आपको पीडीएफ चाहिए तो आप मुझे व्हाट्सअप करके आप इनकी पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। तो व्हाट्सअप नंबर है nine three one four one four one four six five. यह आपको पीडीएफ निःशुल्क प्राप्त करवाई जाएगी। और फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत और जय राजस्थान। ठीक है।